हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Yamaha 250 के बारे में, यानी FZ25 और FZS25 के बारे में। अब देखिए इन दोनों बाइक्स के प्राइस गिर चुके हैं। हाँ जी दोस्तों, बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं। कितने कम हुए हैं, क्यों कम हुए हैं, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हेमंत भट्ट और आप देख रहे हैं moto dost. सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हाँ यार प्राइस कम हो चुका है। और देखिए जब से BS6 वर्जन में सारी बाइकें आई हैं तब से सारी बाइकों के प्राइस बढ़े हैं और बहुत ज़्यादा बढ़े हैं। लेकिन मतलब कंपनी ने, Yamaha ने हैरान करते हुए इस बाइक का प्राइस नीचे कर दिया और 18,000, मतलब नॉर्मल नहीं कि एक दो हज़ार कम किया हो, पाँच हज़ार कम किया हो, 18,000 मतलब 18,000 यार बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। 18,000 रुपये तक उन्होंने अपनी बाइक का प्राइस कम कर दिया है। यानी अगर आप FZS25 की अगर मैं बात करूँ, अब आपको one lakh तो thirty four thousand eight hundred में पड़ जाएगी एक्स शोरूम कीमत, और जो FZS25 है वो आपको one lakh thirty nine thousand three hundred में पड़ जाएगी। ये मैं एक्स शोरूम कीमत की बात कर रहा हूँ। तो यार ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है कि यार इन्होंने प्राइस कम कर दिए, और क्यों कर दिए वो भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मतलब बाइक के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। तो सबसे अच्छी बात ये है कि बाइक में कोई भी चेंजेस नहीं किए गए हैं। मतलब कई लोग ये सोच रहे हैं कि मतलब प्राइस कम है तो बाइक में चेंजेस होंगे, इंजन से लेके हार्डवेयर, कॉस्मेटिक्स से लेके हर चीज़ में, किसी भी चीज़ में चेंज नहीं है। मतलब टू फोर्टी नाइन सीसी का एयर ऑयल कूल्ड इंजन है जो एस ओ एस सी है, और ये आपका सिंगल सिलेंडर रहने वाला है, जिसमें आपको twenty point five B H P की पावर मिलेगी और ट्वेंटी पॉइंट वन न्यूटन मीटर का आपको टॉर्क मिलने वाला है, और 5 स्पीड गियर बॉक्स मिलेंगे। मतलब वही इंजन है, हार्डवेयर भी वही है आपका, और बाकी चीज़ें देखने में भी बाइक लगभग वैसी ही है, कोई भी डिफरेंस इसमें नहीं है। अब बात करेंगे भैया प्राइस कम क्यों करे गए हैं। देखिए कंपनी ने ऑफिशियली ये तो नहीं बोला कि भैया हमने इसलिए प्राइस कम करें, लेकिन असली बात क्या है इसको तो हम समझते ही हैं और आपको भी समझा देते हैं। देखिए कंपनी ऑब्वियसली बात है अपनी इस बाइक का नेक्स्ट वर्जन या वी थ्री वर्जन लाने वाली है, और सबको पता है कि यार वी थ्री वर्जन थोड़ा सा अपग्रेडेड, मतलब नए कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ आएगा और साथ ही साथ नए इंजन के साथ आएगा। बहुत अच्छी बात है, नया इंजन मिलने वाला है। और कहा यह जा रहा है कि अपनी श्रेणी में मतलब 250cc के रेंज में सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन हमें मिलने वाला है। अराउंड थर्टी बी एच पी से ज़्यादा की हमें पावर मिल सकती है, ये कहा जा रहा है। अब देखिए इस चीज़ को आप ये मत कह देना कि हाँ ये moto dost ने कहा है तो गारंटी है कि मतलब आएगा आएगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। ये सिर्फ मैं आपको एक जो भी लीक इन्फॉर्मेशन आ रही है, जो भी अंदाज़ा लगाया जा रहा है, उससे मतलब आपको बता रहा हूँ। तो थर्टी बी एच पी से ज़्यादा पावर मिल सकती है, और बाइक स्लीपर क्लच वगैरह जैसे जितने भी फीचर होते हैं, जैसे अपसाइड डाउन फॉक्स वगैरह, सब कुछ आपको इसमें मिलने वाला है। और कंपनी को पता है कि जब ये बाइक आएगी तो लोग इसे कंपेयर करेंगे, दैट्स वाई कंपनी अपना जितना भी पुराना स्टॉक है उसको ख़त्म करने की सोच रही है, और जितना पुराना स्टॉक है उसको थोड़ा प्राइस कम करके ये सोच रही है कि इसको निकाल दो, और उसके बाद जो FZ25 आएगी, जो नो भी जो भी नया वेरिएंट आएगा उसको हम अच्छे रेट में बेचेंगे और साथ ही साथ उसमें नए फीचर्स देंगे। और लगाया यही हिसाब जा रहा है, जो भी नया वेरिएंट आएगा ये लगभग आपको एक्स शोरूम कीमत एक लाख अस्सी हज़ार, एक लाख पचासी हज़ार के, मतलब अस्सी हज़ार से पचासी हज़ार के, मतलब एक लाख अस्सी हज़ार पचासी हज़ार के बीच बीच में आपको एक्स शोरूम कीमत की मैं बात कर रहा हूँ, इतने में मिल जाएगा। तो दैट्स वाई कंपनी ऐसा कर रही है कि अपना पुराना जो स्टॉक है उसको क्लियर कर रही है। अब सबसे बड़ा सवाल कि क्या ये बाइक आपको, यानी जो भी पर्सन लेना चाहता है, इंटरेस्टेड है, उसको लेनी चाहिए। अब देखिए 250cc bike से कंपेयर करते हैं तो इस बाइक को, तो देखिए पावर भी बड़े काफ़ी कम है। मतलब 250cc bikes में अगर हम डोमिनार की बात करें तो काफ़ी अच्छी पावर मिल जाती है और इसमें हमें एक पावर कम मिलती है। लेकिन अगर हम बात करें कि अगर आपने नॉर्मल राइड करनी है, मतलब सिटी में राइड करनी है, तो वही अस्सी नब्बे की स्पीड में चलाते हैं, जो ये बाइक ईजिली चल जाती है, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती है। और इवन मैंने लॉन्ग रूट में ये वाली बाइक यूज़ करी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स है, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। एज़ कंपेयर मैं बात करूँ तो आपका डोमिनार जैसी बाइक से ज़्यादा कंफर्टेबल है। मैं कंफर्ट की बात कर रहा हूँ, पावर की बात नहीं कर रहा हूँ, तो मैं अगेन कहना चाहूँगा यहाँ मैं कंफर्ट की बात कर रहा हूँ। तो देखा जाए ओवरऑल तो अगर आप एक ऐसी बाइक लेना चाहते हैं जो मतलब 250 सीसी के बड़े इंजन के साथ हो, पावर भी डिसेंट सी मिल जाए, टॉर्क भी अच्छा सा मिल जाए, तो ये बाइक आपके लिए सिटी राइड करनी है, अपने हाईवे राइड करनी है, सब चीज़ों में आप इसको इंजॉय करेंगे। हाँ, मगर अगर अपनी 250 सीसी और बाइकों से कंपेयर करोगे तो आपको थोड़ा कम ही मिलेगा, लेकिन कंपेयर करने की जरूरत ही क्या है, क्योंकि रूटीन मतलब रोज़ रोज़ तो आप उनसे रेस थोड़ी लगाओगे। <laughs> तो इस हिसाब से देखा जाए तो अगर आप ये बाइक लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। क्वालिटी के साथ yamaha की बात, मतलब जापानीज़ कंपनी की हम बात करें, yamaha कभी भी अपने चीज़ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती है। दैट्स वाई ऐसा है कि ऐसा है कि प्राइस कम करने के लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है कहीं पे भी, सिर्फ और सिर्फ अपना पुराना स्टॉक क्लियर करने के लिए प्राइस कम किया जा रहा है। तो अगर आप इस ऑफर का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो उठा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं करा है, और बाकी तो आपको पता ही है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतने, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।